अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, how are you? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हमारा लेसन Blades of Grass, घास के तिनके, जो कि हमारी एक पोइम है और इस पोइम के आप लोग पढ़ेंगे इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड आंसर्स। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं कि हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन क्या है। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, What does God ask the little blades of grass? What do the blades of grass say in response? What does God ask? कि अल्लाह ताला ने क्या पूछा था वो जो घास के नन्हे तिनके से, तिनके जो थे उनसे क्या पूछा था, कि कौन से सवाल किए थे? और what do the blades of grass say in response? तो इस सवाल के जवाब में जो घास के नन्हे तिनके थे उनका रिस्पॉन्स क्या था, उनका रद्द अमल क्या था? तो फ्रेंड्स, हमने अपनी पोइम में पढ़ा है कि जब अल्लाह ताला ने उनसे पूछा था कि मुझे बताओ कि दुनिया में तुमने क्या-क्या आमाल किए हैं, तुमने क्या-क्या डीड्स जो तुम्हारे हैं वो बताओ, तो उसके आंसर में क्या था कि सारे जो ब्लेड्स थे, सारे तिनके थे घास के, वो बढ़ चढ़ कर और शेखी वाले अंदाज़ में थोड़े से गरूर में आकर अपने जो नेक आमाल थे वो अल्लाह ताला को बताने लग गए थे। तो इसका आंसर आप लोगों ने कैसे अटेम्प्ट करना है, आप लोगों ने लिखना है, God asked the little blades of grass what did what they did in their lives, कि आखिर उन्होंने अपनी ज़िंदगियों में क्या किया है, यानी कि अपनी ज़िंदगी में कौन से अमाल किए हैं उसके बारे में बताएं। और अब उन्होंने क्या रिस्पॉन्स था, and they begin to narrate. They, they से मुराद है ये Blades of Grass के जो घास के नन्हे तिनके हैं, बिगिन वो शुरू हो गए, टू नरेट, नरेट होता है बयान करना, बयान करने लग गए, देयर डीड्स अपने आमाल बताने लग गए, वन बाय वन एक एक करके, इन बोस्टफुल वेज। बोस्टफुल होता है घुमंड, मगरूर वाला जो अंदाज़ होता है, मतलब थोड़े से शेखी मारने वाले अंदाज़ में और मगरूर अंदाज़ में अपने जो आमाल थे वो बढ़ चढ़ कर बताने लग गए कि हमने ये ये काम जो है दुनिया में नेक काम किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारे पास question number two, what does the little blade of grass say when it is addressed by God? कि छोटा जो तिनका था घास का उसने क्या कहा था जब अल्लाह ताला उससे मुखातिब हुए थे? क्योंकि वो आपको पता है कि कुछ भी नहीं बता रहा था, चुप करके सब तिनकों से अलग और पीछे खड़ा हुआ था, जबकि बाकी सारे तिनके बढ़ा चढ़ाकर अपने आमाल बता रहे थे। तो वो बिल्कुल चुप था। जो अल्लाह ताला ने उसे बुलाया और कहा कि तुम क्यों नहीं बताते हो आखिर अपने, तो उसने वही पूछ रहे हैं कि जब अल्लाह ताला ने उसे मुखातिब किया तो उसने क्या जवाब दिया। और इसके साथ ये पूछ रहे हैं why was God moved by the blade's answer, कि अब जब उस नन्हे तिनके ने जवाब दिया है तो उससे फिर जो है अल्लाह ताला मुतासिर क्यों हुए हैं, आखिर उसने ऐसा क्या क्या कह दिया था कि जिसकी बात सुनकर कि अल्लाह ताला को भी उसकी बात पसंद आई। तो फ्रेंड्स क्या था कि सबसे पहले जब अमाल का पूछ रहे हैं अल्लाह ताला, छोटे तिनकों को बुलाकर पूछा कि तुम अपने अमाल बताओ, तो उसने क्या कहा, हमने जैसे कि पोइम में पढ़ा है, उसने कहा था कि मुझे तो याद ही नहीं है कि मैंने अगर कोई अच्छे अमाल किए भी हैं ना तो मुझे वो याद ही नहीं है। यानी कि इस आंसर में ना उसकी हमें नज़र आती थी हम्बलनेस, कि कितनी ज़्यादा आजिज़ी वो शो कर रहा था अपनी, कि अगर कोई नेक अमाल किए हैं तो वो दूसरों की तरह उसे फ़ख्र से और गरूर में आकर बढ़ चढ़ कर नहीं बता रहा, बल्कि इसके अलावा वो ये कह रहा है कि मुझे तो याद ही नहीं है अगर मैंने कोई नेक आमाल दुनिया में किए हैं। इस आंसर की वजह से ये जो उसका फुल हम्बलनेस आंसर था, गॉड जो है वो मूव्ड हुए थे, यानी कि मुतासिर हुए थे। तो अब इसका आंसर आप लोगों ने कैसे अटेम्प्ट करना है, आप लोगों ने लिखना है the little blade of grass answered that, छोटे घास के तिनके ने जवाब दिया, he did not know about his good actions. उसने कहा कि उससे अपने जो अच्छे अमाल हैं उसके बारे में वो नहीं जानता या उसे याद ही नहीं है। His way of response was full of humbleness. उसका जो ये तरीका था, वे ऑफ रिस्पॉन्स, जवाब देने का जो तरीका था, ये मुकम्मल तौर पर आजिज़ी से भरा हुआ था। एंड थस, इस तरह से गॉड अल्लाह ताला was moved by his answer answer उसके जवाब से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, question number three, why does the poet use blades of grass to communicate such a fundamental idea? कह रहा है अब हमसे सवाल कि आखिर पोइट ने, शायर ने कि Blades of Grass, घास के तिनकों को ही क्यों यूज़ किया टू कम्युनिकेट, गुफ्तगू के लिए सच अ फंडामेंटल आइडिया, इतना बुनियादी जो उसका तसव्वुर था उसको हम तक पहुंचाने के लिए आखिर उसने घास के तिनकों का ही इस्तेमाल क्यों किया? Why did not he use man to convey his idea? आखिर उसने अपनी इस पोइम में आदमियों का जिक्र क्यों नहीं किया अपने इस आइडिया को, अपने इस तसव्वुर को हम तक पहुंचाने के लिए? तो फ्रेंड्स इसमें जो है ना दो बातें हैं। पहली तो ये है कि जब आप किसी बेजान चीज़ को ना शख्स तसव्वुर करते हैं तो इसे पर्सोनिफिकेशन कहते हैं कि आप किसी बेजान चीज़ को शख्स बना रहे हैं, यानी कि जानदार के रोल में प्ले करके। अब आपको पता है कि घास के तिनके हैं, बिल्कुल बेजान हैं, उनका कोई हिसाब किताब नहीं होना, लेकिन पोइट ने हमें इसलिए कहा है क्योंकि पर्सोनिफिकेट किया है उसने ह्यूमन बीइंग को Blades of Grass के साथ, ताकि वो अपना जो बात है वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव वे में हम तक पहुंचाना चाह रहे थे। और दूसरी बात ये वो हमें जो बताना चाह रहे थे कि किस तरह से हम्बलनेस शो करनी है अल्लाह ताला के सामने, ये एक छोटा तिनका भी जानता है कि जब अल्लाह ताला के सामने हम हाज़िर हों तो हमें किस तरह आजिज़ी के साथ बात करनी चाहिए, ना कि अपने जो आमाल हैं वो गरूर या फ़ख्र के साथ बताने चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर फिर आप लोगों ने अब कैसे अटैम्प्ट करना है, आप लोगों ने लिखना है Giving human qualities to non living things is called personification, कि इंसानी इंसानों की जो खूबियाँ हैं वो किसी बेजान शख्स को देना, ये कहलाता है पर्सोनिफिकेशन। मैंने आपको बताया है कि बेजान को शख्स तसव्वुर करना, ये कहलाता है। The poet uses blades of grass to communicate his idea because शायर ने घास के तिनकों का इस्तेमाल किया है अपनी जो बात है, अपना तसव्वुर उसको कम्युनिकेट करने के लिए, क्योंकि ही वांट्स, वो चाहता था टू कन्वे his message, कि उसका पैगाम पहुंच जाए in an effective and moving manner, कि बहुत ही मुतासिर कुन और पुरअसर अंदाज में उसकी बात जो है सब तक पहुंच जाए। He wants to tell human to know that even a small blade of grass knows how to respond and show humbleness before God. कहता है कि he wants to tell human, वो इंसानों को ये बात भी बताना चाहते हैं, ही से मुराद है या पोइट, पोइट जो है ये बात इंसानों को बताना चाहते हैं कि टू नो that, कि वो ये जाने, even a small blade of grass knows, कि एक छोटा सा जो घास का तिनका है वो भी ये बात जानता है, how to respond, कि किस तरह से रिस्पॉन्ड देना है, जवाब देना है आगे से, एंड शो हम्बलनेस, और किस तरह से आपने अपनी जो है आजिज़ी ज़ाहिर करनी है बिफोर गॉड, अल्लाह ताला के सामने। तो ये दो बातें जो हैं वो उन्होंने इसलिए जो है Blades of Grass का यूज़ किया है। एक तो ये कि अपना मैसेज इफ़ेक्टिव और मूविंग वे में बताना चाहते थे, और दूसरा ये बताना चाहते थे कि किस तरह से रिस्पॉन्ड करना है और हम्बलनेस शो करनी है अल्लाह ताला के सामने। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे Blades of Grass के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड आंसर्स। यहाँ पर हमारा लेसन फिनिश होता है।